जी।
अब ये पूरी कहानी एक बार फिर से उसी कैनवास पर लिखी जा रही है जिसमें गोतिहारों निभाया जाएगा।
जी, पुराने
हम पहले भी बताए हैं कि तीनों भाई मिलकर के भारतीय जनता पार्टी को पटकेंगे और भारतीय जनता पार्टी के सताए हुए सब हैं। हो सकता है कि इससे पहले एक बड़ा गेम जो है जीतन राम मांझी कर दें। अगर जीतन राम मांझी इस सदन की कार्रवाई के समय तिड़िंग भिड़िंग अगर कर दिए, कहीं अगर निकल गए, तो सरकार तो ऐसे ही अल्पमत हो जाएगी। ये दलों को वोट आया था जब उसी साल आपको याद होगा कि दो हज़ार में ही Bihar से झारखंड अलग हुआ था।
जी।
324 के जगह पर 243 को सीट रह गया था। और नीतीश कुमार भी उसी समय, वही समय था जब नीतीश कुमार पहला बार मुख्यमंत्री का सात दिन का शपथ लिए थे और बैकफुट पर भाग गए थे, पहले ही रिजाइन दे करके हट गए थे।
जी।
तब 2005 के लिए वो तैयारी शुरू किए थे, 2005 में आए थे, वो भी आए तो किस कारण से आए, लालू प्रसाद का नाम लेकर के नहीं आते तो उस समय भी नहीं आते। कि भाई वीरेंद्र जो मुख्य प्रवक्ता हैं आरजेडी के, उनको क्या जरूरत था आज 2013 का बात याद दिलाने का?
जी।
जरूर कोई बात होगा ना, अचानक तो आपको कुछ नहीं याद आ जाता है। उन्होंने याद दिला करके ये बात कह दिया है कि भाई उस समय भी हमको बुलाए थे, अब हम नहीं आए थे, हम पूरा दले लेकर के पहुंच गए थे।
हम नहीं आए थे, जी।
एक आदमी को बुलाए थे, दो आदमी को बुलाए थे, कोई नहीं गया।
इशारा
लेकिन जब लालू प्रसाद ने खुद ही कहा कि भाई तुम परेशान हो तो तुमको हम हेल्प कर दे रहे हैं, बोरो प्लेयर बन करके जाकर के मैच खिलवा दिए ना, जितवा भी दिए मैच।
जी।
उन्नीस लाख रोजगार देने का वादा करके आए हैं लोगों, कई को मिला, कितने को मिला, उस पर चर्चा क्या हुई, क्या उस पर हुआ।
जी।
यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी ने Bihar की जनता को बरगलाने के लिए, फुसलाने के लिए ला करके शाहनवाज हुसैन को बैठा दिया कि भैया ये तो जानकार हैं, केंद्र में रहे हैं, Bihar में आकर के रोजगार का तो भरमार कर देंगे।
जी। जी।
वो क्या कर रहे थे, वो एगो एगो प्लास्टिक का टंकी का उद्घाटन करके अब बड़ी खुश हो रहे हैं।
जी।
प्लास्टिक का टंकी का उद्घाटन किया, उसका इतना खुश हो गया कि अरे बाप अब तो रोजगार का।
नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं और ये रातोंरात है, जहां हम आपको हमेशा से ऐसी ही खबरें देते हैं जो खबर आगे चलकर कहीं ना कहीं Bihar की राजनीति में सत्य साबित होती है और Bihar की राजनीति की दिशा और दशा तय करती है। आपको बता दें कि Bihar में जिस प्रकार से राजनीति चल रही है, आपको अंदाजा होगा कि सभी लोग एक विशेष तैयारी में लगे हुए हैं। ये विशेष तैयारी क्या है बाबा बताएंगे, लेकिन उसके पहले हम आपको बता दें कि Bihar में अगर राजद की बात करें तो वो अलग तरीके की तैयारी कर रही है। उसमें कई प्रकार की तैयारियां हैं जो जो पांच तारीख राजद के कार्यक्रम के दिन दिखा था। लालू प्रसाद यादव ने वर्चुअली रूप से जिस प्रकार से आकर सारी बातें कही, इससे राजद कुनबा में एक जोश और खरोश आ गया था, जिससे बताया जा रहा था कि लालू प्रसाद यादव Bihar आएंगे और Bihar आते ही Bihar के तमाम जिलों का दौरा करेंगे। अब इसी क्रम में जेडीयू ने भी एक तैयारी शुरू कर दी है। उपेंद्र कुशवाहा के बारे में आप जानते हैं, Bihar यात्रा पर है। वहीं अगर बात करें तो आरसीपी सिंह लगातार बैठक का दौर किए हुए हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक भी होने वाली है। वहीं Bihar प्रदेश के अध्यक्ष भी अब एक नई तैयारी में लग गए हैं, वो भी Bihar यात्रा पर जा रहे हैं और सीमांचल के दौरे से वो Bihar यात्रा की शुरू करेंगे। लेकिन इन सभी तैयारियों के बीच भाजपा पर क्या असर पड़ेगा? क्या भाजपा इन सभी तैयारियों से डर गई है या इन दोनों लोग मिलकर भाजपा को बैकफुट पर लाने का प्लान बना बना रहे हैं? ये सभी बातें आपको बाबा बताएंगे। बाबा, कौन सी तैयारी है और इस तैयारी से भाजपा पर क्या असर पड़ने वाला है?
देखिए, हमारे संपादक नमन मिश्रा जी कहते हैं कि राजनीतिक लोग जो बातें कहते हैं उसे इस कान से सुनिए, लेकिन सोचिए अपने मन से।
जी। जी। जी।
आप देख तो रहे होंगे कि नीतीश कुमार जी बार बार, नीतीश कुमार जी नहीं, उनकी पार्टी के लोग बार बार ये बात बता रहे हैं कि सब कुछ ठीक है, पांच साल ही सरकार चलेगा।
जी।
वो दिलासा दिलाते हैं अपने आप को, अपने आत्मा को, अपने मन को समझाने का प्रयास करते हैं कि पांच साल चलेगा।
जी।
अगर जो मंत्री हैं वही सोच रहे हैं कि अरे हम पांच साल मंत्री रहेंगे। अब आप समझिए, लेकिन जो भीतर में बात चल रही है, जो नीतीश कुमार के भीतर जो द्वंद्व चल रहा है, उस द्वंद्व को कौन समझेगा?
जी।
समझने वाले पांच छह को लोग थे, सब किनारा कर दिए।
जी।
आरसीपी आए और सबको कहे हटो हटो तुम लोग, अकेले हम काफी हैं, सबको साइड कर दिए।
सबको साइड कर दिए,
अब देखबे कि होइएगा कि जिस तरह से लॉकडाउन के पीरियड जब पहला चल रहा था,
जी।
मोदी जी पहले ताली थाली बजवाए, उसको बजवाने के बाद कहे कि अब लॉकडाउन परमानेंट, कोई घर से बाहर ना निकले।
जी।
और उसके बाद घर से बाहर ना निकले में आपको पता होगा ना कि Bihar में क्या कुछ हो रहा था।
जी।
Bihar जैसा गरीब राज्य जहां रोजगार का साधन नहीं है, यहाँ के मान के चलिए कि 50% लोग बाहर जाकर के दूसरे दूसरे राज्य में जाकर के अपना रोजी रोजगार दो वक्त की रोटी जुटाते हैं।
बाहर जाकर।
अब ऐसी स्थिति में इस Bihar में अगर कोई योजना बनती हो, कोई बात होती हो, तो आप समझ लीजिए कि वो जिस कारण से हो रही वो कारण नहीं है। 19 लाख रोजगार देने का वादा करके आए हैं लोग, कै को मिला, कितने को मिला, उस पर चर्चा क्या हुई, क्या उस पर हुआ।
जी।
यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी ने Bihar की जनता को बरगलाने के लिए, फुसलाने के लिए ला करके शाहनवाज हुसैन को बैठा दिया कि भैया ये तो जानकार हैं, केंद्र में रहे हैं, Bihar में आकर के रोजगार का तो भरमार कर देंगे।
जी। जी।
वो क्या कर रहे हैं तो एगो एगो प्लास्टिक का टंकी का उद्घाटन करके आप बड़ी खुश हो रहे हैं।
जी।
प्लास्टिक का टंकी का उद्घाटन किया, उसका इतना खुश हो गया कि अरे बाप अब तो रोजगार का भरमार हो जाएगा।
जी।
आप समझिए कि नल के जल का व्यवस्था इस राज्य में होता है और आपके घर में नल नहीं, नल का जल नहीं पहुंचता है, पाइप उखड़ जाता है, कौन निगरानी करेगा? आप ठीक है कि बिजली यहाँ है, सड़क की व्यवस्था हो गई है, लेकिन और बिजली और सड़क विकास नहीं ना है।
जी।
आपको सबसे पहले करना क्या होगा कि आपको लोगों को खुश करना होगा। और नीतीश कुमार जी आज के डेट में जिस स्थिति में है उस स्थिति में खुश नहीं रख पा रहे हैं। सबसे पहली बात है कि नीतीश कुमार जी का हाथ बंधा हुआ है।
जी।
जिस बात की चर्चा लगातार आपने देखा होगा कि विपक्ष कर रहा था, तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद तो लगातार इस बात को कह रहे हैं, कांग्रेस भी लगातार इस बात को कह रही है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार बंधे हुए हैं।
जी।
अब ये बात खुलकर सामने भी आ गई है कि नीतीश कुमार कमजोर हैं तभी तो अलग अगल बगल का जुटा रहे हैं।
जी।
जैसे मान लेते हैं आप घर बनाने के लिए सक्षम हैं, नेव खुनवा दिए, ईंटा गिर गया, अब सीमेंट है ये नहीं है तो जुड़ाएगा कैसे?
जी, जुगाड़ करना होगा।
तो जुगाड़ तो करना पड़ेगा ना। तो नीतीश कुमार जी उस सीमेंट का जुगाड़ कर रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा को ला रहे हैं, तो जिसको खदेड़ दिए थे भाजपा के डर से उसको फिर से बुला रहे हैं, मंजीत सिंह को ला रहे हैं, और लोगों को लाने का तैयारी चल रहा है। ये सब क्या तैयारी है? ये कहीं ना कहीं तैयारी तो है कि एक बड़ी सुंदर कहावत है भोजपुरी में कि रोने को तो है तो आंखें खोदा गया।
जी।
माने जिस तरह का जो व्यवस्था नजर आ रहा है उसमें सीधे तौर पे नीतीश कुमार को ये बात समझ में आ गया है कि भाजपा को पटकना हमरे बस में नहीं है।
जी।
कबो कबो आप देखे होइएगा डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फाइट जो फाइट जो होता है, हम तो बड़ी कम देखते हैं सब चीज, लेकिन देखिए कि फाइट होता है तो एक पहलवान दूसरे पहलवान से लड़ता है, तब तक वो बीच में आ जाता है, आकर के उसको पटक पटक देता है, बस तीसरा आ जाता है।
जी। जी। तीसरा आ जाता है।
ये फॉल गेम होता है, लेकिन फॉल गेम के तो मास्टर है नीतीश कुमार जी।
जी। जी।
आपको पता है कि 2015 में कैसे पटके थे भाजपा को, फिर एक बार वो तैयारी में लगल है, बहुत गुप्त तैयारी है। उपेंद्र कुशवाहा आकर के चिराग पासवान पर बोलते हैं, आप समझ रहे हैं ना बात को, चिराग पासवान को लेकर के पारस क्या बोलते हैं आपको पता है ना, मन में उनके हुलस आ जाता है, कहते हैं कि बहुत आशीर्वाद है, मेरा भतीजा है, फलानमा है, ठिकानमा, ये सब पाँच दिन पहले का नहीं बोल रहे थे।
जी।
तो देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि कहीं ना कहीं जो आपने देखा होगा, कल ही हमने खबर में चलाया था, हमने एक तस्वीर को वायरल किया था, वो तस्वीर हमारे पास सबसे पहले आई कि किस तरह से केसी त्यागी को जो है नया गठजोड़ में लगे हुए हैं।
जी। जी।
मतलब तैयारी पूरा है। कैसे भारतीय जनता, देखिए भारतीय जनता पार्टी को यदि कमजोर करना है, सांप को देखिए ऐसा मत कि भारतीय जनता पार्टी को सांप मत समझ लीजिएगा, हम एक उदाहरण दे रहे हैं कि अगर सांप से आपको डर लगता है, भले आपको काटे नहीं, लेकिन डर तो लगता है, तो डर लगता है तो क्या करते हैं, या तो उससे दूर भागते हैं या फिर उसका फन पकड़ के कुचल देते हैं।
जी। जी। डर तो लगता है, हाँ तो मार देते हैं।
तो भारतीय जनता पार्टी को यदि नीतीश कुमार को पटकना है या अपने आप को फिर से स्थापित करना है राजनीतिक रूप से, तो उनको कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके दूसरे का साथ लेना पड़ेगा, और साथ देने में एक ही आदमी सक्षम है, वो है लालू प्रसाद, क्योंकि एक नंबर की पार्टी वही बन करके आई थी।
जी। जी।
आज भी जनाधार के मामले में कहें तो पंद्रह दूनी तीस प्रतिशत वोट उनके पास है।
जी।
आप जोड़ुआ बटोरुआ वोट लाते हैं और तीस प्रतिशत अकेले ही है।
एकमुश्त हैं।
अगर ये पूरा उठा करके देखा जाए तो नीतीश कुमार को जब जब जरूरत महसूस हुई है तब तब उनका साथ देने के लिए एक आदमी आया था। आज आप एक चीज बताइए, बहुत एक गंभीरता से हम बात बता रहे हैं कि भाई वीरेंद्र जो मुख्य प्रवक्ता हैं आरजेडी के, उनको क्या जरूरत था आज 2013 का बात याद दिलाने का?
जी। जी।
जरूर कोई बात होगा ना, अचानक तो आपको कुछ नहीं याद आ जाता है। उन्होंने याद दिला करके ये बात कह दिया है कि भाई उस समय भी हमको बुलाए थे, अब हम नहीं आए थे, हम पूरा दले लेकर के पहुंच गए थे।
हम नहीं आए थे। जी।
एक आदमी को बुलाए थे, दो आदमी को बुलाए थे, कोई नहीं गया।
इशारा।
लेकिन जब लालू प्रसाद ने खुद ही कहा कि भाई तुम परेशान हो तो तुमको हम हेल्प कर दे रहे हैं, बोरो प्लेयर बन करके जाकर के मैच खिलवा दिए ना, जितवा भी दिए मैच।
जी।
अब ऐसी स्थिति में ये सारा जो खेल चल रहा है उसमें आप समझिए कि एक तरफ जहां सामने से नजर आ रहा है कि नीतीश कुमार जी कोई बड़ा खेल करने वाले हैं, आरसीपी सिंह को हटाने वाले हैं। हमने खबरों के माध्यम से बताया था कि आरसीपी सिंह को नीतीश कुमार के हटाते भले उनके पार्टी में कुछ हो चाहे नहीं हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो है हाथ खींचना शुरू कर देगी।
जी। जी।
कारण कि आरसीपी सिंह यस मैन है भारतीय जनता पार्टी के और नीतीश कुमार के माथा पर तख्तैया का नाच उनसे करवा रही है। आप समझिए, नीतीश कुमार कहते हैं हमको पते नहीं है और आरसीपी सिंह कहते हैं कि यह तो हमको बोले थे जाने के लिए, यह हमको बोले थे और सारा लोग के सामने बोल रहे हैं।
जी। जी। जी।
तो इस किसका विश्वास कीजिएगा? नीतीश कुमार का, जो बीचे रास्ता में छोड़ करके लालू प्रसाद को भाग गए थे। काहे भाग गए थे? संपादक नमन मिश्रा जी बताए थे ना इस बात को, काहे भागे थे?
जी।
वो कारण वो नहीं था। कहां आज तक तेजस्वी को जेल भेज दिए? मुखिया तो आप ही है ना भाई, सरकार आपके हाथ में है, कानून आपके हाथ में है, काहे नहीं करवा दिए चार्जशीट?
जी।
लेकिन इधर तीन साल के बाद, चार साल के बाद अब तक कहां, अब तेजस्वी यादव दिल्ली जाते हैं तो उसका भी तो आ गया खुलासा कि काहे दिल्ली जाते हैं।
जी।
दो कारण से दिल्ली जाते हैं, एक तो नीतीश कुमार के चलते दिल्ली जाते हैं, नीतीश कुमार न केस में फंसाते झूठों के, न बेचारा को दिल्ली जाना पड़ता बार बार।
आना दिल्ली जाते हैं।
दूसरा का बाबूजी वही हैं, अब तो लाने का व्यवस्था हो रहा है, ये भी आपको पता है कि पूरा घर में नीचे व्यवस्था हुआ है, जगदानंद सिंह बताइए रहे थे, वो तो हम पहले ही खबर बता दिए थे, उसके बाद जगदानंद सिंह बताए कि घर में पटना में खूब बढ़िया व्यवस्था हो रहा है, एकदम मेडिकल रूम का व्यवस्था हो रहा है जिसमें सब सुविधा से लैस लालू प्रसाद रहेंगे, ओजे से कहेंगे, ओजे से फोन लगाएंगे, का हो का हाल चल बा, माने समझ लीजिए कि पूरा गेम प्लान रचा गया है, कोई नहीं बोल रहा है।
जी। हेलो।
इकतीस तारीख से पहले लालू प्रसाद आ जाएंगे और 31 तारीख को नीतीश कुमार एक बड़ा गेम करेंगे। आप देखिए कि सदन की कार्रवाई चलेगी, उस सदन में देखिए कि कितना फ्रेंडली होता है।
जी।
आपने देखा होगा कि सुर बदल गए हैं, स्वर बदल गए हैं, क्यों बदल रहे हैं ये सब? मुझे याद आता है तब का जब पहली बार ऐसा हुआ था कि 2000 में क्षेत्रीय दलों ने राष्ट्रीय दलों का अस्तित्व ही समाप्त कर दिया था।
जी।
मात्र तैंतीस, साढ़े तैंतीस प्रतिशत पर ला करके, माफ कीजिएगा, तीस प्रतिशत से लेकर के चालीस प्रतिशत के बीच में सारा फ्लैट हो गया था और साठ प्रतिशत के आसपास क्षेत्रीय दलों को वोट आया था।
जी।
जब उसी साल आपको याद होगा कि दो हज़ार में ही Bihar से झारखंड अलग हुआ था, 324 के जगह पर 243 को सीट रह गया था।
जी।
और नीतीश कुमार भी उसी समय, वही समय था जब नीतीश कुमार पहला बार मुख्यमंत्री का सात दिन का शपथ लिए थे और बैकफुट पर भाग गए थे, पहले ही रिजाइन विजाइन दे करके हट गए थे।
जी।
तब 2005 के लिए वो तैयारी शुरू किए थे, 2005 में आए थे, वो भी आए तो किस कारण से आए? लालू प्रसाद का नाम लेकर के नहीं आते तो उस समय भी नहीं आते।
जी।
लालू के विरोध की राजनीति उन्होंने शुरू की और उसी लालू के साथ फिर 2013 में जब वो पूरी तरह से फ्लैट हो गए तो लालू प्रसाद ने ही उनको सहारा दिया था।
जी।
अब ये पूरी कहानी एक बार फिर से उसी कैनवास पर लिखी जा रही है जिसमें गोतिहारों निभाया जाएगा।
जी, पुराने रिश्तों को।
हम पहले भी बताए हैं कि तीनों भाई मिलकर के भारतीय जनता पार्टी को पटकेंगे और भारतीय जनता पार्टी के सताए हुए सब हैं। हो सकता है कि इससे पहले एक बड़ा गेम जो है जीतन राम मांझी कर दें। अगर जीतन राम मांझी इस सदन की कार्रवाई के समय तिड़िंग भिड़िंग अगर कर दिए, कहीं अगर निकल गए तो सरकार तो ऐसे ही अल्पमत हो जाएगी। और आपको याद होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने क्या कहा था कि अगर तेजस्वी यादव के पास बहुमत है तो क्यों नहीं साबित कर रहे हैं।
जी, बहुमत साबित कीजिए।
इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी भी अपनी तैयारी कर चुकी है कि नीतीश कुमार कभी भी झटका दे सकते हैं। और ये झटका अगर उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले हो जाए तो आप कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि दोनों ही खेमे, एक तरफ जहां यह सोचा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में अगर भारतीय जनता पार्टी पुराने रिकॉर्ड को दोहरा देती है तो केंद्र में 2024 में हराना उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
जी। बड़ा मुश्किल।
वहीं पूरा मिल करके आपने देखा होगा कि किस तरह से पश्चिम बंगाल में एक रिकॉर्ड सेट किया गया, जो हम पहले भी बता चुके हैं कि सारा विपक्ष एकजुट होकर के और भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ा था। आप देख लीजिए कि उत्तर प्रदेश में भी जिस तरह से तस्वीर आपके सामने आई है, उस तस्वीर में आपने देखा कि समाजवादी पार्टी के एक वरिष्ठ नेता और कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता दोनों के साथ किस तरह से गलबहियां कर रहे हैं केसी त्यागी, ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर वाला गोली खाने के लिए सब तैयार है।
जी। जी।
अगर ये गोली सक्सेस हो गया तो एक बात मान के चलिए कि जो नीतीश कुमार आरसीपी सिंह को छोड़ करके फिर से प्रशांत किशोर को अपने खेमा में ला सकते हैं और उनके बताए रास्ते पर आगे चल करके अपनी राजनीतिक जमीन को बरकरार रख सकते हैं।
जी, तो Bihar में जिस प्रकार की राजनीति चल रही है वो दोनों लोग यानी जेडीयू और आरजेडी दोनों लोग एक साथ लगातार तैयारियां कर रही है। ये तैयारी किस बात की है बाबा ने आपको बताया, और ये तैयारी भारी पड़ सकती है भाजपा पर, क्योंकि जिस प्रकार से ये दोनों लोग जब भी एक साथ आए हैं उस समय Bihar में इन्हीं लोगों की सरकार बनी है। आपने रिकॉर्ड देखा होगा, इन लोगों के वोट प्रतिशत को देखा होगा। बाबा ने आपको बताया कि 30% का आसपास का वोट आरजेडी का है, तो 30% काफी है कहीं भी सरकार बनाने के लिए। लेकिन अभी भी नंबर वन की पार्टी है और नीतीश कुमार नंबर तीन की पार्टी है। एक और तीन मिलने के बाद और ऊपर जा सकते हैं। आने वाले समय में देखना होगा क्या कुछ Bihar की राजनीति से निकलकर सामने आता है। लेकिन आप हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।